आज झामुमो अध्यक्ष शिबू सोरेन की अध्यक्षता में झामुमो केंद्रीय समिति की विस्तारित बैठक आयोजित हुई है। इस बैठक में कार्यकारी अध्यक्ष hemant soren भी मौजूद हैं। यह बैठक पिछली बैठक की कार्यवाही की समीक्षा करने के साथ साथ पार्टी के सदस्यता अभियान पर चर्चा करेगी। साथ ही पार्टी की संगठन की मजबूती को लेकर विचार विमर्श भी होगा। इस बैठक में आगामी 2024 के चुनावों के चरणों का मंथन भी होगा और डुमरी उपचुनाव को लेकर पार्टी की रणनीति पर व्यापक बातचीत होगी। वहीं इस बैठक को लेकर BJP ने भी तंज कसते हुए कहा कि आज झारखंड मुक्ति मोर्चा को अपनी केंद्रीय कार्य समिति की बैठक की शुरुआत 2 मिनट का मौन रखकर करनी चाहिए। 2 मिनट का मौन ताकि वह अपने लगभग 3.75 वर्षों के कार्यकाल में युवाओं, महिलाओं, बेरोजगारों और किसानों के सपने को कुचलने के लिए पश्चाताप कर सके।
देखिए, आज झारखंड मुक्ति मोर्चा की केंद्रीय समिति की बैठक है। ऐसे तो ये इनका आंतरिक मामला है, लेकिन ये हमारा सुझाव है कि वो बैठक की शुरुआत 2 मिनट का मौन रखकर करे और ये मौन रखकर शोक व्यक्त करे उन युवाओं के, उन किसानों के, उन महिलाओं के, उन बेरोजगारों के सपने को कुचलने के लिए जो इनके पिछले 3.75 वर्षों के सरकार के कार्यकाल में हुआ है। और एक बार ये संकल्प पत्र को भी अपनी बैठक में पलटने का काम करें। 17.5 लाख नौकरियां हो जानी चाहिए थी, 32 लाख किसानों का कर्ज माफी हो जाना चाहिए था, 30 लाख से ज्यादा युवाओं को बेरोजगारी भत्ता मिलना चाहिए था, महिला सशक्तिकरण के क्षेत्र में कार्य होना चाहिए था। इन सारे मुद्दों पर भी एक बार इनको अपने हृदय को टटोल कर देखना चाहिए कि कहाँ ये आगे बढ़ने की बात करते थे और इन्होंने तो झारखंड को पीछे खड़ा कर दिया।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।